तो साथियों, कल से ऑनलाइन करेक्शन जो है वो होना शुरू हो जाएगा। अगर हम एक सीक्वेंस का जो टाइम टेबल आया था, जो डेट शीट था, उसके बारे में बात करें, जो कि UP Scholarship का समय सारणी हम कह सकते हैं वो था, दिखाने वाला हूँ वीडियो में उसके बारे में। इसके अलावा दो दिन बाद से छात्रवृत्ति सीधे बैंक खातों में भेजी जाएगी, तो किन छात्रों को पैसा भेजा जाएगा, किन को रिसीव होगा, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मैं देने वाला हूँ। साथ ही करेक्शन का पोर्टल कब से ओपन होगा और कौन से छात्र करेक्शन कर सकते हैं, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जो भी साथी चैनल पर नए हैं वो बिना देरी किए हुए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करें ऐसे ही पल पल की अपडेट को पाने के लिए। तो चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको सारी जानकारी। तो यहाँ पे जो तीसरा पॉइंट है उसको आप देख सकते हैं, जो कि आपके स्क्रीन पे है इस वक्त की जनपदीय छात्रवृत्ति स्वीकृत समिति द्वारा शुद्ध डाटा के संबंध में निर्णय लिया जाना। यहाँ पे देखिए, स्वीकृत करना एवं जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर से शुद्ध डाटा लॉक किए जाना। ये काम कब तक होगा ध्यान से देख लो, दो दिसंबर 2022 से 18 दिसंबर। आज कितना दिसंबर है? आज है तेरह तारीख, समझ गए। तेरह तारीख की शाम को इस वीडियो को मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अब आपको बता दूँ कि क्या इसका मतलब है और क्या सारी चीज़ें बताई जा रही। तो भाई ओवरऑल यही कहना है कि 18 दिसंबर से पहले आपका फॉर्म वेरीफाई होगा जिन छात्रों का होना है, जिनकी Scholarship अट्ठाईस से आनी है, बाकी जिनका करेक्शन करना है वो सारी चीज़ें भी यहीं पे होंगी। इसके अलावा आपको बता दूं जिन छात्रों का सब कुछ सही रहेगा, तेईस दिसंबर 2022 तक इन तमाम छात्रों का जो भी डाटा है वो लॉक करके एनआईसी का जो मांग है उसको सृजित कराना, और उसके बाद यही तेईस दिसंबर के बाद गेम पलटेगा और फिर जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर से लाख डाटा के आधार पे, यानी कि जिन भी छात्रों का फॉर्म वेरीफाइड हो जाता है वो एनआईसी को फॉरवर्ड किया जाता है, डीडब्ल्यू वाले डिस्ट्रिक्ट लेवल से करते हैं, उन तमाम छात्रों की जो छात्रवृत्ति है वो अट्ठाईस तारीख से आएगी, समझ गए। तो करेक्शन का मादा ये है कि भाई चौदह तारीख यानी कि कल है, तो क्या कल से करेक्शन चालू होगा? अब देखिए डीडब्ल्यू वाले कहने को तो कुछ भी कह सकते हैं, तीसरी बार डेट बढ़ाया गया, चीज़ें फ्लक्चुएट कर रही हैं, मगर फिर भी जो डेट शीट है, जो जानकारी मिल रही है वो यही है कि कल दोपहर से आप लोग अपना ऑनलाइन करेक्शन कर सकते हैं, समझ गए। चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए, नहीं किए हो तो जो कर चुके हो तो अच्छी बात है भाई। बाकी का आपको बता दूं एक चीज़ यहाँ पे साथियों कि आ, कई सारे छात्रों का सवाल है कि सर Scholarship का पैसा कब से आएगा, तो बिल्कुल आप लोग निश्चिंत हो जाइए, आप लोगों का जो Scholarship का पैसा है वो Scholarship का पैसा आप लोगों का आएगा यहाँ पे देखिए अट्ठाईस तारीख से, मगर किनका आएगा, यूजी पीजी का। दो दिन बाद कक्षा नौवीं तथा दसवीं के जो छात्र हैं उनका Scholarship का जो पैसा है वो भेजा जाएगा, यानी कि दो दिन बाद, समझ गए।
तो दो दिन बाद ये पैसा भेजा जाएगा। कहा गया है कि भाई पंद्रह तारीख के बाद से, तो पंद्रह तारीख से बड़े पैमाने पे फर्स्ट फेज़ की जो छात्रवृत्ति है वो आएगी। और जैसे ही छात्रवृत्ति आएगी हम वीडियो के माध्यम से आपको इन्फॉर्म करेंगे कि क्या कैसे करना है। बाकी का आपको मैंने बता रखा है कि भाई त्रुटियों को सही करना, ये सारी चीज़ें जो है क्रियाकलाप होनी है दिसंबर में। देखिए आपका सात दिसंबर से लेके, भले यहाँ पे लिखा हुआ अट्ठारह लेकिन उन्नीस तारीख शायद है, अधिकारी अलग अलग डेट जो है वो मेंशन आउट करना कर रहे हैं। कई सारे छात्र जो हैं वो अधिक डी डब्ल्यू ऑफिस जाते हैं तो इंस्टाग्राम पे उसका बता देते हैं कि सर ऐसा ऐसा है, ये इन्फॉर्मेशन मिली है। अगर आपको भी कोई इन्फॉर्मेशन मिला कर बता दिया करो, बाकी आपके भाई के पास है ही, उन सारी चीज़ों को कलेक्ट करके ज़्यादा से ज़्यादा ऑथेंटिक अपडेट प्रोवाइड करें जिससे कि मैक्सिमम लोगों की हेल्प हो सके। मेरा यही एक मोटिव है। देखो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दो तो फ़ायदे में इसमें आपका ही फ़ायदा है, क्योंकि करेक्शन कैसे आपको सुधरवाना है, स्टेटस, छात्रवृत्ति, पैसा कहाँ से चेक करना है, क्या कैसे, ये सारी चीज़ें बताने वाला हूँ और आगे भी बताऊँगा, समझ गए। अभी तो ये फेज़ फर्स्ट का हो गया, फेज़ सेकंड वालों का यही पूरा तामझाम चलने वाला है। ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा मतलब ज़रूरत है आपको सही गाइडेंस की। और बैंक का जो रिजेक्ट वाले का काफ़ी समस्या आ रहा है सर कि बैंक रिजेक्ट पे एक पर्टिकुलर वीडियो ला दीजिए, तो कमेंट करके बताइए जिनको बैंक रिजेक्ट पे पर्टिकुलर वीडियो चाहिए या फिर किस टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हो, कमेंट करके बता सकते हो, मैं उसी टॉपिक पे वीडियो ला दूंगा। कुछ कमेंट्स को मैंने पिक किया है, चलिए उन पे बात। तो साथियों Scholarship का पैसा चेक करने के लिए या फिर स्टेटस करेक्शन के लिए आपको सिंपली क्रोम पर बोर्ड्स एग्जाम जो उसको टाइप करके सर्च कर देना है। जैसे आप टाइप करके सर्च करते हो तो यहीं से आप अपना पेमेंट भी चेकआउट कर सकते हो, Scholarship का पैसा भी, स्टेटस भी। तो UP Scholarship status 2022-23 पे आप जैसे ही क्लिक करते हो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाएगा, जहां से साथियों आप PFMS प्रणाली के थ्रू अपना पैसा जो है उसको चेक कर सकते हो या फिर उमंग ऐप के थ्रू। तो यहाँ पे आपको उमंग ऐप के थ्रू जो है उसको क्लिक here कर देना है और जैसे आप यहाँ से क्लिक here कर देते हो आप या फिर PFMS के थ्रू अपना पैसा जो है उसको चेकआउट कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको अपना बैंक नेम जो है उसको डाल देना है, अकाउंट नंबर डाल देना है, दोबारा से अकाउंट नंबर डालना है और जो वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पे कैप्चा दिया हुआ है इन सारी चीज़ों को यहाँ पे फिल करके आपको सिंपली सबमिट कर देना है। और जैसे आप सबमिट करोगे आप अपना PFMS के थ्रू स्टेटस देख सकते हो या फिर उमंग ऐप के थ्रू भी आप अपना पैसा जो है उसको चेकआउट कर सकते हो। समझ गए? चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही। बाकी का चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो कर दो, शेयर कर दो दोस्तों में।
यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि आर के आर टिप्स का कहना है भाई स्टेटस में मेरा registration complete but form finally not submitted दिखा रहा है।
Thank you.
मैंने सबमिट करके कॉलेज में जमा कर दिया था पर ऐसा क्यों दिखा रहा है? तो इसके रिगार्डिंग आप अपने कॉलेज में जो है उसको बात कीजिए कि ऐसा क्यों दिखा रहा है और इसको सॉल्व आउट कीजिए। समझ रहे हो? सारा गेम आपका आपके कॉलेज वालों का है, आप लोग ही कर सकते हो। करेक्शन कब से स्टार्ट होगा? कहा जा रहा है कल से ऑनलाइन डिजिटल करेक्शन, बाकी <clears throat> मे बी सोलह से। देखो क्या होता है, चीज़ें यार फ्लक्चुएट कर रही हैं। UP Scholarship DW अधिकारी जो हैं वो खुद कंफर्म नहीं हो पा रहे हैं, क्या है। कोमल चौधरी का कहना है कि सर इस साल मेरा बीएड सेकेंड ईयर है, जब हमने फर्स्ट ईयर में Scholarship का फॉर्म फिल किया था तब हमने सी सी एस यूनी से फॉर्म फिल किया था, लेकिन बाद में हमने यहाँ पे देखिए कई सारी चीज़ें यहाँ पे बताएं तो बैंक इनका जो है मर्ज हो चुका है। अब इनके में एनरोलमेंट नंबर का भी मार्क्स मिसमैच ये सारी चीज़ें आ रही हैं, तो इसके रिगार्डिंग आपको प्रीवियस ईयर का रिजल्ट है उसका फोटोकॉपी सबमिट कर देना है। और चेतन सिंह का कहना है other state status still not available, very soon brother, सोलह के बाद या फिर पंद्रह के बाद। बाकी का अनिकेत कुमार के कहना है डुप्लीकेट इनकम सर्टिफिकेट दिखा रहा है, इसका बताओ। तो भाई अनिकेत, पहली बात तो ये है कि इनकम सर्टिफिकेट डुप्लीकेट दिखा रहा है तो कहीं तुमने गलत नंबर तो फिल नहीं किया, या फिर कहीं ऐसा तो नहीं कि भाई सेम इनकम सर्टिफिकेट ही लगा दिए परिवार का मतलब जो है आप, आपका भाई बहन ये सारी चीज़ें। तो आप अपने कॉलेज में बात करो, ओरिजिनल इनकम सर्टिफिकेट उसका फ़ोटोकॉपी लगाओ, कॉलेज वालों से कहो वेरीफाई करवाएं, नहीं करवा रहे हो तो खुद ही जाओ और डी डब्ल्यू ऑफिस जाके करवा लो, समझे। प्रिया सिंह का कहना है कि सर मैंने 10 दिसंबर तक जो डेट थी उसमें फॉर्म भरा था बीएड फर्स्ट ईयर की Scholarship का, एक्चुअली मेरे बैंक अकाउंट की ब्रांच शो नहीं हो रही थी तो कैफ़े वाले ने दूसरे ब्रांच फिल कर दिया है। अब फॉर्म में आईएफएससी कोड शो हो रहा है, लाइक आईएफएससी कोड शो हो रहा है, इससे क्या Scholarship में कोई प्रॉब्लम होगी? तो देखिए अगर उससे कोई मतलब, अगर आपका बैंक से वेरीफाइड है तब तो सही है, नहीं वेरीफाइड है तो उसको सुधरवाइए, तब तो सुधार की ज़रूरत है, समझ गए। यहाँ पे आई होप कि सारी चीज़ें जो हैं वो आप लोगों के समझ में आ गई होंगी। बाकी का इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, कोई सवाल है तो पूछ सकते हो। चैनल को आई होप आपने सब्सक्राइब कर दिया, इतना सपोर्ट दिखाने के लिए, प्यार दिखाने के लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।